हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सभी बढ़िया होंगे। I hope आप लोगों के एग्जाम की तैयारी दोस्त जो बढ़िया से चल रही होगी। ये वीडियो सभी भाई लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे हिंदी के कुछ Important question. सभी को पता है जितने भी वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं Uttarakhand में हिंदी 20 नंबर की पूछी जाती है, और यकीन मानो अगर 20 में से आपके 16-17 नंबर नहीं आ रहे हैं ना दोस्त, तो अभी आप सिलेक्शन से बहुत दूर हो। ठीक है, तो मतलब 16-17 नंबर खींचना बहुत ज़रूरी होता है हिंदी में, अगर आपको कहीं ना कहीं मेरिट में आना है। हिंदी के ऊपर भी भाई टाइम देना है। बहुत सारे हल्के में ले लेते हैं कि हाँ हिंदी ये हो जाएगी, लेकिन जब एग्जाम में बैठते हैं फिर पता चलता है हिंदी बिंदी लगा देती है। ओके, तो चलिए ठीक है, ज़्यादा टाइम बर्बाद न करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जल्दी से ले चलता हूँ आपके फ़ोन की, सॉरी आपके नहीं, जल्दी से ले चलता हूँ अपने फ़ोन की स्क्रीन पर, जहाँ पर हम सॉल्व करेंगे हिंदी के क्वेश्चन को। ओके, चलिए
चलिए दोस्त शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जिस सर्वनाम से वाक्य में किसी दूसरे सर्वनाम से संबंध स्थापित किया जाए उसे कहते हैं। तो इसने क्वेश्चन में ही आपको आंसर दे दिया, संबंध स्थापित किया जाए तो उसे बोलते हैं संबंधवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, यण संधि का उदाहरण है। तो यण संधि का उदाहरण कौन सा है? इत्यादि हो जाएगा। ठीक है, इसका अगर संधि विच्छेद आप करोगे तो कभी-कभी पूछा जाता है एग्जाम में। ठीक है, क्या होता है संधि विच्छेद? इति प्लस आदि, ठीक है, इत्यादि। बाकी अदर हैं जो इनके बारे में भी देख लेते हैं। ठीक है, दुर्गुण आपका विसर्ग संधि का उदाहरण है, नयन है जो आपका ये आयादि संधि का उदाहरण है, और उल्लंघन है जो ये आपका व्यंजन संधि का उदाहरण है। नेक्स्ट देख लेते हैं, जहाँ पहला पद गौण और दूसरा पद प्रधान हो वहाँ होता है। जहाँ दूसरा पद प्रधान होता है वहाँ क्या होता है, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सावन हरे न भादो सूखे लोकोक्ति का अर्थ है। ठीक है, सावन हरे न भादो सूखे लोकोक्ति का अर्थ क्या है? एक सदा एक समान रहना। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि सावन में ना हरा होना और भादों में ना सूखने का मतलब ही यही है कि एक समान रहना है, कोई परिवर्तन नहीं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह स्त्री जिसे उसके पति ने छोड़ दिया हो कहलाती है। जिसे उसके पति ने छोड़ दिया हो उसे क्या कहते हैं? तो वो होती है परित्यक्ता। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सधवा कौन कहलाती है? जिसका पति जीवित हो। ठीक है, प्रोस्तिपतिका कौन कहलाती है? जिसका पति दूर स्थान पर रहता है। और विधवा कौन कहलाती है? जिसका पति मर गया हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से संतोष में संधि है। संतोष में कौन सी संधि हो जाएगी? व्यंजन संधि है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर इसका आप संधि विच्छेद करोगे संतोष का तो ये होता है समधन तोष। ठीक है, संधि विच्छेद क्या होता है? समधन तोष। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जो आबकारी शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें कहते हैं। जो आबकारी शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण कहते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से पहाड़ी शब्द में प्रत्यय जुड़ा है। पहाड़ी में कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अप उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में नहीं हुआ है? तो अप उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में नहीं हुआ है? ऑप्शन डी में नहीं हुआ है, अपरिपक्व। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मैदान मारना, मैदान मारना मुहावरे का अर्थ है। मैदान मारना मुहावरे का अर्थ क्या है? युद्ध में विजय प्राप्त करना। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिन्ह दिया हुआ है, इसका नाम आपने बताना है, तो ऑप्शन है इसका नाम हो जाएगा निर्देशक चिन्ह कहा जाता है इसे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनिश्चयवाचक सर्वनाम नहीं है? अनिश्चयवाचक सर्वनाम नहीं है तो वो कौन सा है? ऑप्शन सी है, कौन। ये प्रश्नवाचक शब्द है, आपको पता है कौन। बाकी सभी क्या है? अनिश्चयवाचक हैं। कोई, कुछ, किसी, ये अनिश्चयवाचक, लेकिन जो कौन है ये क्या है? निश्चयवाचक सर्वनाम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से संकीर्ण का विलोम शब्द है। संकीर्ण का विलोम शब्द क्या होगा? विस्तीर्ण हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। संकीर्ण का मतलब होता है क्षुद्र, ठीक, विस्तीर्ण का मतलब होता है फैला हुआ या बड़ा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से व्यक्तिवाचक संज्ञा है। व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी हो जाएगी इनमें से? हिमालय हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखो, जिन शब्दों से हमें किसी एक वस्तु या व्यक्ति का पता चलता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा बोलते हैं। ठीक है, जैसे पहाड़, तो पहाड़ में आपके बहुत सारे आ जाते हैं, किसी पहाड़ का नाम कुछ है, किसी का कुछ है। घर में बहुत सारे घर आ जाते हैं, नदियों में बहुत सारी नदियाँ आ जाती हैं। हिमालय क्या है? किसी एक पहाड़ का नाम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है। तद्भव शब्द क्या है इसमें? सेठ हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर इसका तत्सम देखें तो सेठ का तत्सम क्या होता है? श्रेष्ठी होता है। ठीक है, श्रेष्ठी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलू का बैल मुहावरे का अर्थ है। कोलू का बैल मुहावरे का अर्थ क्या है? बहुत अधिक परिश्रम करने वाला। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीताम्बर शब्द में कौन सा समास है? पीताम्बर में कौन सा समास हो जाएगा? बहुब्रीहि समास हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीयता शब्द है, राष्ट्रीयता शब्द क्या है? भाववाचक संज्ञा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से समुद्र शब्द का पर्यायवाची है। समुद्र का पर्यायवाची क्या है? पयोधि हो जाएगा। और क्या क्या होता है समुद्र के? सागर होता है, उदधि होता है, नदीस होता है, जलधि होता है। ठीक है, वारिद किसका होता है? तो वारिद आपका होता है बादल का पर्यायवाची। ठीक है, सविता किसका होता है? सूर्य का होता है। ठीक है, अगर शारदा देखें तो शारदा किसका है? सरस्वती का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जिसकी गर्दन सुंदर हो वाक्यांश के लिए एक शब्द, तो वो सुग्रीव है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस व्यंजन वर्ग का उच्चारण स्थान ओष्ठ है? तो सभी को पता है प फ ब भ है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दयानंद शब्द में संधि है। दयानंद में कौन सी संधि है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, दीर्घ संधि है। अगर इसका आप संधि विच्छेद करोगे तो क्या हो जाएगा? दयाधन आनंद।
ठीक है, दयाधन आनंद, दयानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे शब्द जो किसी संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, रूप, रंग, आकार, दशा का बोध कराते हैं उन्हें कहते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं? गुणवाचक कहलाते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध शब्द है, इनमें शुद्ध शब्द क्या है? मुमूर्षु है जो शुद्ध शब्द है। ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालव्य व्यंजन है, तालव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालव्य व्यंजन है, तो तालव्य व्यंजन कौन से हो जाएंगे आपके? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चा छा झा झा वाला है जो, ये तालव्य व्यंजन है। टा ठा डा ये कौन सा है? मूर्धन्य है, ठीक है। काखा आपको पता है कंठय होते हैं और ताथा होता है आपका दंत्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्बर शब्द का विलोम है, बर्बर का विलोम क्या होता है? सभ्य होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में कुछ और क्वेश्चनों के साथ। Thank you so much.